गोड़ा गाड़ी में दो दिन के सफर के पाद फादर मेरिन अपने चर्थ से फार्म हाउस पहुच गए थे गोड़ा गाड़ी इनको छोड़ करके चली गई फादर मेरिन घर की तरफ आगे बढ़े ये हैं सर हॉपकिन इन्होंने ही फादर मेरिन को बुलाया था और उनका बेचैनी से इंतजार कर रहे थे दरवाजे पर जैसे ही दस्तक हुई तो ये फॉरण से दरवाजा खुलने के लिए आगे बढ़े फादर मेरिन से आज पहली दफा मिले थे और नहीं जानते थे कि आखिर इन्होंने इनको बुलाया क्यूं है आप के लिए मैंने एक कमरा तैयार कियावा है आप पहले थोड़ा आराम कर लें आप यकिनन बहुत ज़्यादा ठक गए होंगे फिर मैं आपका खाने का कुछ इंतजाम करता हूँ जी बहुत बहुत शुक्रिया फादर मेरिन बिस तर बार अराम करने के लिए लेड गए थे इनको सिर्फ इतना पता था कि सर हॉपकिन की बेगम की दबित खराब है इसलिए इनको फार्म हाउस बुलाया गिया है फिर कमरे का दर्वाजा खुला और सर हॉपकिन ने कहा फादर खाने के लिए आजाईए जी वो मैंने पहले थोड़ा बहुत खा लिया था और वैसे भी मुझे अभी भूक नहीं है आपकी बेगम नजर नहीं आरी, वो कहां है? जी उसकी तबियत बहुत खराब है, इसलिए मैंने आपको यहां पर बुलाया है मुझे क्यूं? आपने डॉक्टरों को नहीं दिखाया क्या? मैंने शेहर के सब बड़े डॉक्टरों को उसे दिखाया, मगर कोई फाइदा नहीं हुआ मुझे लगता है कि मेरी बीवी को सिर्फ आप ही ठीक कर सकते हैं मैं ठीक कर सकता हूँ? मैं कुछ समझा नहीं, आपकी बीवी को हुआ क्या है? किसी की चीखने की बहुत जोर से आवाज आई, सर हॉपकेन उटकर के खड़े हो गया और बोले ये जो चीखने की आवाज आपने सुनी, ये मेरी बीवी की थी एक साल के अंदर इसकी इतनी तब्यद खराब हो गई, कि मुझे यकीन नहीं आ रहा डॉक्टरों ने कहा कि इसके तिमाग में कुछ मसला है, मगर दवाओं ने काम नहीं किया डॉक्टरों ने फिर कहा कि आपकी बीवी पूरी पागल हो चुकी है और इनका इलाज मुमकिन नहीं, इनको यहीं पागल खाने में बन करना पड़ेगा मगर मैं ना माना और घर ले आया मुझे किसी ने कहा है कि मेरी बीवी पर जिन्नात का साया है शुरू में तो मुझे इस बात पर यकीन नहीं आया मगर अब मुझे भी ऐसा कुछ लगता है उसकी अचानक आवाज बदल जाती है और उसमें बेपना ताकत आ जाती है वो अपने आपको और जो भी उसके करीब जाए नुकसान पहुचाती है प्लीज फादर मेरिन मैं आपके आगे हाथ जोड़ता हूँ आप मेरी बीवी को ठीक कर दीजे ओ नो आप एक्सॉर्सिजम यानि के अपनी बीवी पर से जिन उतरवाना चाते हैं आपको मुझे पहले बताना चाहिए था मैं चर्च की परमिशन के बगएर एक्सॉर्सिजम नहीं कर सकता और अकेले तो बिलकुल भी नहीं आप एक बार प्लीज मेरी बीवी को देख करके ये तो पता दीजे कि क्या वाकई उस पर जिन चड़ गया है ठीक है मैं देख लेता हूँ क्या आपकी बीवी को हुआ क्या है किसी के उपर से जिन हटाना कोई आसान काम नहीं है फादर मेरीन के खाना खाने के बाद सर हॉपकिन उनको अपनी वाइफ के कमरे के बास ले आए फिर कमरे का दर्वाजा खुला और सर हॉपकिन ने कहा फादर अंदर आजाईए फिर सर हॉपकिन के पीछे फादर मेरीन अंदर चले गए अंदर जाकर के जब फादर मेरिन ने उनकी वाइफ को देखा तो उनकी आँखे तो फटी की फटी रह गई उन्होंने पूछा इनको बांग के क्यों रखावा है और ये जिस जमीन पर हट्टियां क्यों बढ़ी ही है मैंने आपको बताया था ना के ये बहुत जादा खतरनाक हो जाती है मारने पीटने लगती है इसलिए इसको बांग के रखावा है और इसको खाने में सिर्फ कच्चा गोश्ट और हड्डियां बहुत पसंद है मिसिस हॉपकिन को बिस्तर पर जन्जीरों से बांद करके रखावा था और इनके जिसम पर बहुत जादा जखमों के और चोट के निशान थे फादर मेरिन का हलक खुश्को गया उन्होंने कहा मुझे एक गलास पानी मिल जाएगा सर हॉपकिन फिर इनके लिए पानी लेने के लिए चले गए मिसिस हॉपकिन की जिसम पर बहुत ज़ादा चोटों के निशान थे फादर मेरिन सोच रहे थे कि क्या वाकर इन्होंने अपने आपको ये नुकसान पहुचाया है फिर अचानक उसी वक्त मिस्सिस हॉपकिन जाग गई और बोली फादर प्लीज मुझे बचा लीजिए हॉपकिन, हॉपकिन मुझे मार डालेगा यह मेरे जिसम पे निशान उसने मुझे मारा है उसने मुझे बान के रखा वा है सर हॉपकिन, आपको क्यों मारेंगे? वो मेरी सारी जाइदात पर कबजा करना चाते हैं मेरे पास वक्त बहुत कम है उन्होंने सारे नौकरों को निकाल दिया है अब वो मुझे यकिनन जल्द मार डालेंगे मिस्स हॉपकिन, आपकी तब्य ठीक नहीं है इसलिए आप ऐसा सोच रही है सर हॉपकिन तो, आपके लिए बहुत ज़्यादा फिकर मंद है आप भी उसकी बातों में आगे है फादर ये हटियां उसने फेकी है आपको बेवकूव बनाने के लिए वो मुझे दमाओं के इंजेक्शन लगाता है ताके मैं उल्टी सीदी हरकते करूँ और दुनिया को बता सके के मैं पागल हो गई हूँ वो एक शिकारी है वो मुझे मार डालेगा वैसे ही कैसे इसने अपनी पहली बीवी को मारा था ये सुनकर के फादर मेरिन की जान निकल गई उसी वक्त सर हॉपकिन कमरे में आ गए पानी का किलास लेकर के ये लीजिए फादर पानी पी लीजिए ये क्या कोई आप से बात कर रही थी नहीं वो नीन में कुछ कह रही थी समझ नहीं आया सर हॉपकिन फादर को घूर घूर के देख रहे थे फादर मेरिन ने फिर पूछा आपके नौकर नहीं है घर पे आपको खुद पानी लेके आना पड़ा इसके खौफ की वज़े से सब छोड़ करके चले गए फादर मेरिन ने उटकर के पानी पिया और उसके बाद सर हॉपकिन ने उनसे पूछा फादर मेरिन आपको क्या लगता है क्या इस पर जिन चड़ावा है नहीं अभी तक तो मैंने ऐसा कुछ नहीं देखा जिससे मैं कह सकूँ कि इन पर वाकई कोई जिन चड़ावा है मुझे लगता है आपको मेरी बातों पर यकीन नहीं आया ठीक है आप सुबा चले जाएगा मैं आपको छोड़वा दूँगा नहीं अभी नहीं मुझे कुछ वक्त और चाहिए इनने देखने के लिए ठीक है आपकी मर्जी मैं अपने कमरे में सोने के लिए जा रहा हूँ फादर मेरेन को समझ नहीं आ रहा था कि वो करें तो क्या करें मिस्स हॉपकिन तो बेहोश हुई भी थी सर हॉपकिन के जाने के बाद फादर मेरेन एक बार फिर उनके पास आए और बोले मिस्स हॉपकिन मिस्स हॉपकिन आप होश में हैं प्लीज फादर मुझे बचा लिजे मुझे अपने घरवालों के पास ले जाए आप ही मुझे बचा सकते हैं फादर सिर्फ आप ही मुझे बचा सकते हैं ओके मैं खोलता हूँ आपको आप बिल्कुल फिकर नहीं करें शिकार कीवे जानवरों के सर दिवार पे लगे वे थे फादर मेरिन कमरे से बाहर लिख ले और इदर दर देखने लगे कि कहीं सर हॉपकिन तो नहीं है यहाँ पर मेरे पीछे आजाईए आप फादर ने मिसिस हॉपकिन को खोल दिया था अब इनको घर से बाहर निकालना था फिर अचानक वो रुख गए सामने से सर हॉपकिन आगया और बोले फादर मेरिन कहां जा रहे हैं आप आपका कमरा तो दूसरी तरफ है आप तो सोने के लिए जले गए थे ये आपके हाथ में क्या है सर हॉपकिन के हाथ में एक बड़ी सी सिरिंज थी जिसमें लाल रंग की दवाई भरीवी थी हाँ मैं सोने लेट गया था बाद में मुझे याद आया के मैं रात का इंजेक्शन इन्हें लगाना भूल गया हूँ तो मैं वही लगाने के लिए जा रहा था सर हॉपकिन मैं सब जान गया हूँ प्लीज आप ऐसा मत करें आप अपनी बीवी को जाने दें फादर मेरें आप क्या जान चुके हैं मैं समझा नहीं यही के आपकी बीवी को कुछ नहीं हुआ है आप बस उसे इसलिए मारना चाते हैं ताके आप उसकी जैदा धड़ब कर सकें जिस तरह आपने अपनी पहली बीवी को मारा था मैंने अपनी पहली बीवी को मारा था मैंने तो पहले कभी शादी ही नहीं की थी ये आपको बातें कौन बता रहा है कहीं ये बातें आपसे मेरी बीवी ने तो नहीं की फादर मेरेन कहीं आपने उसे खोल तो नहीं दिया फादर मेरेन भाग करके दिवार के साथ खड़े हो गये उन्होंने जब देखा कि सर हॉपकिन के साथ क्या हो रहा है तोनों ने तो डर के मारे आखे बन कर ली सर हॉपकिन के हाथ में जो इन्जेक्शन था अब वो इंके सर के अंदर खुजावा था फादर मेरिन आग बन करके खड़े वे थे फिर मिसिस हॉपकिन अहिस्टा हिस्ते चलते वे उनके सामने आकर के खड़ी हो गई फिर वो एक भारी आवाज में बोली फादर मुझे अजाद करने का आपका बहुत शुक्रिया फिर वो फादर को बगएर कोई नुकसान पहुचाए वे वहाँ से चली गई फादर मेरिन को चक्कर आया और वो जोर से जमी पर गिर गए फादर मेरिन की किसमत अच्छी थी के वो बच गए मगध सर हॉपकिन मारे गए मिसिस हॉपकिन पर वाकी जिन चड़ा हुआ था जो के फादर मेरिन को धोका दे करके वहाँ से भाग गया झाल